Good morning dear students. कल मैंने एक फ्लावर वाला वीडियो भेजा था, आपको अच्छा लगा ना? और उसको आपको रिपीटेडली देखना है, बार बार देखना है। वाई? Because वो देखने से आपको फ्लावर की IDENTIFICATION होगी, ठीक है। आज मैं वैसे ही फ्रूट का वीडियो दिखा रही हूँ, ओके, तो आपको वो भी बार बार देखना है। चलो, what is this? Plum. What is this? Plum. Plum, P L U M, plum. Usually it is in red colour. Red colour हमको फिल करना है, है ना, मैंने सिखाया है। तो you have to fill red colour. This is plum, okay. This is orange. Orange is sweet and sour. Sweet and sour यानी खट्टा मीठा लगता है, ठीक है। उसमें विटामिन सी बहुत होता है और वो हमें ज़्यादा खाना चाहिए ताकि हमारी स्किन वगैरह सब अच्छे से रहे। Now next is pineapple. P I N E A double P L E, pineapple. Pineapple भी खट्टा मीठा होता है। ऊपर का जो होता है वो रफ होता है और अंदर जो मटेरियल आता है वो हम खाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is mango, सबका फेवरेट फ्रूट है ना। तो mango, M A N G O, mango, ये भी स्वीट एंड सॉर होता है और इसकी सीज़न आती है तभी मेरे बच्चे सिर्फ मैंगो खाते हैं और कुछ नहीं खाते हैं, है ना। नेक्स्ट is kiwi, ये भी होता है खट्टा मीठा विथ विटामिन सी। इसमें भी विटामिन सी बहुत सारा होता है, ठीक है। इसमें जो स्लाइड है वैसा हम ड्रॉ करते हैं। ये जो देख रहे हो ना आप, ग्रीन और उसके अंदर ब्लैक डॉट्स दिख रहे हैं ना, वैसे ही हम जो कलर करते हैं उसमें ऐसा ही करते हैं हम, ठीक है। Next is banana, B A N A N A, banana. Banana हमें एवरीडे एक बनाना खाना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि बनाना खाने से हमारे बोन्स एकदम मजबूत हो जाते हैं। हम जो खेलते कूदते हैं वो सारी एनर्जी, एक बनाना एवरीडे खाते हैं ना तो बहुत सारी एनर्जी आ जाती है। तो एक बनाना एवरीडे खाना चाहिए, okay. Next is grapes, G R A P E S, grapes. ये भी खट्टी मीठी होती है, sweet and sour with vitamin C. इसमें भी विटामिन सी बहुत सारा होता है, ठीक है। Next is apple. Apple red colour का होता है। हमने कलर्स तो आपने देखे हैं, मैंने कैसे कलर्स करवाए, ठीक है। एप्पल रेड कलर का होता है और it is a saying, ऐसा कहने में आता है कि an apple a day keeps the doctor away, ठीक है। एक एप्पल खाओगे तो आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा, वो सबसे हेल्दी होता है, ठीक है। Next is, uh, pear. Pear green colour का हमने सीखा है ना, पेयर, वो भी, uh, स्वीट होता है बट उसको हमें वॉश करके खाना है, ठीक है।
Next is cherries, C H E double R I E S, cherries. Cherries red colour की होती है। अभी ये भी जो मैंने सारे FRUITS सिखाए हैं वो सारे FRUITS वैसे तो सारे ही हेल्दी होते हैं, लेकिन सारे फ्रूट हमें वॉश करके खाने चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम मार्केट में से लाते हैं इसलिए उसको वॉश करके भेजें, दैट इज़ वेरी गुड. अभी मैंने जो होमवर्क के मैं पिक्चर भेज रही हूँ और क्लास वर्क के पिक्चर भेज रही हूँ, वो आपको ऐसे ही करना है। होमवर्क का एक अलग पेज भेज रही हूँ और क्लास वर्क का एक अलग पेज भेज रही हूँ। ये वीडियो भी आपको बार-बार देखनी है ताकि आपको इसका फ्रूट का भी IDENTIFICATION अच्छे से आ जाए। Thank you. जय स्वामीनारायण।